हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 7.6 का Question number 5। तो Question number 5 क्या कहता है, complete the addition subtraction box. यहाँ पे ये हमें दो बॉक्स दे रखे हैं और इसमें इस तरह से ये एरो बना है और प्लस लिखा है, और इस तरह से ये एरो बना है और माइनस लिखा है। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे ये जो फ्रैक्शन दे रखा है, यहाँ पे ये जो फ्रैक्शन दे रखा है, इन दोनों को हमें ऐड करना है। सिमिलरली इन दोनों को ऐड करना है, और यहाँ पे ये जो फ्रैक्शन दे रखा है, यहाँ पे इन दो ये जो फ्रैक्शन दे रखा है, इन दोनों को हमें सब्सट्रैक्ट करना है। सिमिलरली इन दोनों को भी हमें सब्सट्रैक्ट करना है। ठीक है, सेम चीज यहाँ पे भी है। तो पहले हम ए वाला बॉक्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या दे रखा है, two upon three, four upon three. अब यहाँ पे ये लाइक फ्रैक्शन दे रखे हैं तो हम डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं। तो two upon three plus four upon three ये क्या हो जाएगा, two plus four six, six upon three. और इसको अगर हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखें तो थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये आएगा टू। तो यहाँ पे हम लिख देंगे टू। अब इसको देख लेते हैं, तो ये one upon three plus two upon three, इनको ऐड करें तो क्या आ जाएगा हमारा, नीचे थ्री आएगा, वन प्लस टू थ्री हो जाएगा, तो ये आएगा वन। तो यहाँ पे लिखेंगे वन। अब इनको हम सब्सट्रैक्ट करना है, तो यहाँ पे two upon three minus one upon three, two upon three minus one upon three, नीचे हम थ्री लिखेंगे, टू में से वन जाएगा वन बचेगा, तो ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री। तो यहाँ पे लिखेंगे वन अपॉन थ्री। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम फोर अपॉन थ्री से टू अपॉन थ्री को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या बचेगा हमारा, नीचे थ्री लिख देते हैं, फोर में से टू जाएगा टू बचेगा, तो टू अपॉन थ्री आएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू अपॉन थ्री। अब आता है ये लास्ट वाला बॉक्स। अब यहाँ पे दो चीजें हैं, देखो या तो अगर हम इसको इस तरह से सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं टू माइनस वन तो वन आ जाएगा, या फिर हम इनको ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम ऐड करें या सब्सट्रैक्ट करें हमारा आंसर सेम आएगा। देख सकते हैं टू में से वन जाएगा क्योंकि यहाँ पे नीचे चलने पर हमें सब्सट्रैक्ट करना होता है, टू में से वन जाएगा तो वन बचेगा, और इधर चल के ऐड करना होता है तो हमें इन दोनों को ऐड करना है, तो हम इन दोनों को ऐड कर सकते हैं, one upon three plus two upon three, ये हो जाएगा, नीचे थ्री लिखेंगे, वन प्लस टू थ्री लिखेंगे, ये आएगा वन। तो यहाँ पे दोनों तरीके से वन ही आएगा, तो यहाँ पे हम वन पुट कर देंगे। बी वाला पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे ये क्या थे, लाइक फ्रैक्शन थे, नीचे हमारे थ्री थ्री दे रखे थे, ठीक है, तो एडिशन और सब्सट्रैक्शन आसान था, लेकिन यहाँ पे ये अनलाइक फ्रैक्शन दे रखे हैं। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, पहले हमें एलसीएम लेके इनको लाइक फ्रैक्शन बनाना है। तो यहाँ पे हम पहले लिखेंगे one upon two plus one upon three, इन दोनों को ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो दे रखा है टू और थ्री इनका एलसीएम लेंगे, इनका एलसीएम आएगा सिक्स, तो यहाँ पे हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे सिक्स लिखेंगे, ऊपर क्या हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री और टू वन ज़ा टू, थ्री प्लस टू ये आएगा फाइव बाई सिक्स। तो यहाँ पे लिखेंगे हम five by six. One upon three plus one upon four, इन दोनों को अगर हम ऐड करें तो यहाँ पे थ्री और फोर का एलसीएम ट्वेल्व आएगा, तो यहाँ पे हम फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पे हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, अपॉन में ट्वेल्व आ जाएगा। ये फोर वन ज़ा फोर, थ्री वन ज़ा three, four plus three seven, seven upon twelve आ जाएगा। तो यहाँ पे हम पुट कर देंगे सेवन अपॉन ट्वेल्व। अब हमें नीचे आना है, नीचे क्या करते हैं सब्सट्रैक्ट करते हैं, तो one upon two minus one upon three. तो यहाँ पे क्या करना है, इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे भी पहले हम एलसीएम लेंगे, टू और थ्री का एलसीएम सिक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, अपॉन में सिक्स आ जाएगा, यहाँ पे थ्री लिख देंगे, टू वन ज़ा टू, यहाँ पे टू लिख देंगे, थ्री में से टू जाएगा, वन बचेगा, वन अपॉन सिक्स, तो ये आएगा वन अपॉन सिक्स। सिमिलरली यहाँ पे वन अपॉन थ्री में से वन अपॉन फोर माइनस करेंगे तो वन अपॉन थ्री लिखेंगे, माइनस वन अपॉन फोर। अब यहाँ पे ये थ्री दे रखा है, ये फोर दे रखा है, एलसीएम क्या आएगा ट्वेल्व, तो यहाँ पे हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तो अपॉन में लिखेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेल्व और ऊपर आएगा ये फोर माइनस थ्री, फोर में से थ्री जाएगा वन बचेगा, तो ये वन अपॉन ट्वेल्व आ जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे वन अपॉन ट्वेल्व। अब ये लास्ट वाला बॉक्स बचा, अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, या तो इन दोनों को ऐड कर सकते हैं या फिर इन दोनों को सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। आंसर दोनों से सेम ही आएगा, ठीक है। तो जो चीज़ आसान लगे वही कर सकते हैं। यहाँ पे हम क्या करते हैं, ऐड कर लेते हैं, one upon six plus one upon twelve. अब यहाँ पे ये ट्वेल्व दे रखा है, यहाँ पे सिक्स दे रखा है और सिक्स को हम ट्वेल्व बना सकते हैं, तो यहाँ पे हम डायरेक्टली टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा two plus one upon twelve. ये टू लिख दिया, प्लस में वन लिख दिया और नीचे हमने ट्वेल्व को एक बार लिख लिया, तो ये हो जाएगा three upon twelve. Three upon twelve आया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ जाएगा वन अपॉन फोर, तो यहाँ पे आएगा वन अपॉन फोर। और अगर हम सब्सट्रैक्ट करना चाहें, ऐसे फाइंड आउट करना चाहें तब भी फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे फाइव अपॉन सिक्स लिखेंगे माइनस सेवन अपॉन ट्वेल्व। यहाँ पे अभी सिक्स और ट्वेल्व का एलसीएम जो है वो ट्वेल्व आएगा, तो यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा ten upon twelve minus seven upon twelve. Ten minus seven, ten minus seven क्या हो जाता है थ्री, थ्री अपॉन ट्वेल्व आ जाएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये वन अपॉन फोर आ जाएगा। तो यहाँ पर चाहे ऐड करें चाहे सब्सट्रैक्ट करें, आंसर सेम आएगा। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।